आयासी करने वालों के मुख से भगवान का धन्यवाद नहीं निकलता। भोगने वालों के मुख से भोग और विलास में डूबे हुए व्यक्ति के मुख से भगवान को धन्यवाद नहीं निकलता। अगर भोग और विलास में डूबा हुआ व्यक्ति अपने को धन्यवा देता वो तो में नहीं होता तो यह काम नहीं होता वो तो में नहीं कर दिया और किसी की सामर्थिता थी वो अगर में नहीं करती तो यह होता ही नहीं वो तो में नहीं होता तो यह काम नहीं होता जो अहम म बिंदू पर डूबा हुआ है, उसको लगता है कि सब अच्छा काम में ही करता हूँ दूसरा दुनिया में कोई नहीं कर पाता हम अगर चार भाई है, तीन भाई है दो भाई है, छे भाई है, साथ भाई है पाँच भाई है, एक भाई है हम जितने भी परिवार में लोग रहे हमारी मन की अकांचा हमारा अहंकार हमारा काम हमारी आसक्तियां हमारा लोब हमारी दुर्शना हमारी वासना और हमारा मोह यह हमारे सामने खड़ा होकर करता है कि सब अच्छा काम में करता हूँ वो तो तुम नहीं होते तो कोई ना करता म हमारी आसक्तियां बोलती है और करने वाला कोई दूसरा नहीं प्रभु आप की कृपा से सब काम हो रहा है करते हो भोले बाबा मेरा करने वाला तो वो है हम आसक्तियों में डूबे इसलिए सायत करते हैं सिक्छा और संस्कार यह दोनों बड़े विचित रहे हैं राम जी को क्यों पढ़ने के लिए भेजा गया क्या राम जी भगवान थे तो क्या उनको ज्ञान नहीं था संपून ज्ञान था क्या भगवान कृष्ण को ज्ञान नहीं था संपून ज्ञान था मेरे कृष्ण को भी संपूर्ण ग्यान था पर दोनों को पढ़ने के लिए गुरु के आश्रम में इसलिए भेजा गया था क्योंकि अगर ये शिक्षा ग्रहन कर लेंगे तो ये पक्का है दो चीजे प्रवल है शिक्षा और संसकार शिक्षा तुम्हें हारने नहीं देती और संसकार तुम्हें गिरने नहीं देता ध्यान दीजिए अगर राम को भेजा गया है तो इसलिए भेजा गया कि ये कहीं हारे ना अगर बगवान कृष्ट को सांधी पढ़ी बाबा के आश्रम में पढ़ने के लिए बहजा गया तो इसलिए बहजा गया कि जगत में हारेना